नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel EVD पाठशाला पे। दोस्तों, रेलवे Rpf si की परीक्षा जो है समाप्त हो चुकी है, वो, वो आपका तेरह जनवरी को समाप्त हो गया था, लेकिन जिनका जो नौ तारीख को एग्जाम था वो पोस्टपोन्ड होकर सोलह तारीख को ले लिया गया है और फाइनली अब सारे एग्जाम समाप्त हो गए हैं। तो अब है दोस्तों ग्रुप ई का जो है आपका answer key भी आ गया है। तो अब हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि कितने मार्क्स आपके आ रहे होंगे तो आप जो है सेफ जोन में है, पीईटी के कट ऑफ को आप पार कर जाएंगे और पीईटी में क्वालिफाई हो जाएंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, हम लोग सभी ग्रुप को डिस्कस करेंगे, group A B C D किसी भी ग्रुप में आप हैं तो हम सभी ग्रुप के कट ऑफ को डिस्कस करेंगे और हम लोग पांच रीजन ऐसे ऐसे डिस्कस करेंगे, फैक्ट रीजन, जिसके कारण से कट ऑफ इतने के आसपास रहने की संभावना रहेगी। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को बहुत सारे लोगों के बीच शेयर कीजिएगा ताकि सभी को पता चले कि कितने के आसपास जो है आपका कट ऑफ रहने की संभावना है। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं आरपीएफ के कट ऑफ के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहला जो बात है आपका क्वेश्चन का लेवल ऑफ डिफिकल्टी। तो लेवल ऑफ डिफिकल्टी क्वेश्चन का जो था आपका सभी पेपर का इजी टू मॉडरेट था, इजी टू मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, जो आपका लेवल ऑफ क्वेश्चन का डिफिकल्टी ज़्यादा नहीं था। लेकिन दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट का जो है एवरेज अटेम्प्ट आपका 90 टू 95 ही रहा। इसका मेन रीजन है दोस्तों कि आपका जो है समय, समय जो था आपका 90 मिनट का था और ऑनलाइन एग्जाम होने के कारण बहुत सारे रीजनिंग के ऐसे प्रश्न थे जो आपका एक प्रश्न का यहाँ पर रीजन दिया गया था और उसका सवाल जो है अलग-अलग करके पूछे गए थे, तो उसमें आपका जो है टाइम मैनेजमेंट कर पाना आसान नहीं था। अ, सवाल जो है एक ही सवाल को तीन चार जगह करके पूछे गए थे, इसलिए बार-बार उस सवाल को अटेम्प्ट करना पड़ रहा था, जिसके कारण से आपका समय, समय जो है, अ, बिना मतलब के खराब हो रहा था। और साथ ही साथ दोस्तों 90 मिनट का समय जो है सफिशिएंट नहीं हो पा रहा था, जिसके कारण से आपको जो है 110 115 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना इतना आसान नहीं बन पड़ रहा था। तो दोस्तों ज़्यादातर स्टूडेंट, एवरेज स्टूडेंट को देखा जाए तो उनका जो है अटेम्प्ट 90 टू 95 के बीच रहा है। अब दोस्तों हम लोग बात कर लें कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है आपका 120 है, तो आपका टोटल नंबर ऑफ मार्क्स भी था जो वन वन ट्वेंटी। तीसरा तीसरी बात और चौथी बात मेन है दोस्तों कि वन बाई थ्री जो आपका जो है निगेटिव मार्किंग था। इससे क्या होगा दोस्तों कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है जितने भी स्टूडेंट क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो उसमें ऐसा नहीं है कि आप अटेम्प्ट किए तो उसमें आपको एरर नहीं होता। आप 95 9 अटेम्प्ट किए हैं तो अगर आप पूरा नॉलेज है और आप 95 सिक्योर मारे हैं कि 95 मेरा सही होगा, तब भी आपका जो एक दो ह्यूमन एरर में चला जाता है, एक दो एरर हो ही जाता है। तो दोस्तों एवरेज अगर सभी हर स्टूडेंट का एरर देख ले तो 5 से 7 क्वेश्चन आपका गलत होगा ही। तो 5 से 7 क्वेश्चन गलत होगा तो 5 से 7 क्वेश्चन ऐसे हट गए, उसके बाद 7 क्वेश्चन के लिए 2 मार्क्स आपका खत्म हो जाएगा। तो यदि आपने 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो 90 में से 5 गलत कर दीजिए तो आपका जो 85 आ जाएगा, उसमें से आपको 2 मार्क्स चले गए तो आपका 83 मार्क्स आ रहे हैं। तो इस तरीके से आपका जो है मार्क्स नीचे जाएगा। और आप जो है एकदम ये मान के चलिए कि आपका हर एक विद्यार्थी का जो है दो से चार क्वेश्चन गलत हुआ ही होगा, मिनिमम दो से चार क्वेश्चन, उससे ज़्यादा भी हो सकता है दोस्तों। तो आगे हम लोग तीस नेक्स्ट रीजन के ऊपर बात करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ सीट जो है आपका एएसआई का वो ग्यारह सौ बीस है, यानी ग्यारह सौ बीस लोगों का सिलेक्शन होने वाला है, जिसमें से नंबर ऑफ मेल कैंडिडेट जो है अठारह सौ उन्नीस और नंबर ऑफ फीमेल कैंडिडेट जो है तीन सौ एक है। तो इस वीडियो में हम लोग फीमेल के कटऑफ के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो यदि आप फीमेल पर्सन है जो वीडियो देख रहे हैं तो वो भी वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको भी पता चले कि आपका जो है कटऑफ कितना रहने वाला है। तो चलिए, मेल का जो है 819 है, तो इसमें जो है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट को पीईटी के लिए बुलाया जाएगा वो आपका इसका 10 गुना होगा। इसका मतलब इक्यासी सौ नब्बे स्टूडेंट को जो है आपका पीईटी के लिए क्वालिफाई किया जाएगा मेल में, और फीमेल में 301 है, तो यानी कि 3010 स्टूडेंट को जो है पीईटी के लिए क्वालिफाई किया जाएगा फीमेल में। तो मेल और फीमेल दोनों मिला के 10 गुने स्टूडेंट को जो है पीईटी के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। तो ये आपका सफिशिएंट स्टूडेंट है जो 90 टू 95 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और जिनका 3 4 5 6 7 इतना तक के गलती है तो वो उनका जो है सिलेक्शन होने की संभावना है। अब आगे देख लेते हैं number of student selected for पर पीईटी के लिए, यानी कि मैंने अभी अभी भी बताया कि नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है पीईटी के लिए सिलेक्ट होंगे वो आपका टेन टाइम्स होंगे टोटल स्टूडेंट का। तो अब हम लोग कट ऑफ के ऊपर डिस्कस करते हैं। ये तो आपका सामान्य रीजन है दोस्तों कि जिसके चलते जो है आपका कट ऑफ कम रहने की संभावना है। तो अब हम लोग कट ऑफ के ऊपर डिस्कस करेंगे कि कट ऑफ जो है सभी ग्रुप का कितना जाएगा। तो दोस्तों मैं एक नॉर्मली इस वीडियो में सभी ग्रुप का जो है आपका एक इकट्ठे एक इतने अगर सभी किसी भी ग्रुप में आप बिलोंग करते हैं और इतने मार्क्स आपने सिक्योर कर रहे हैं तो आपका जो है पीईटी के लिए आप क्वालिफाई हो जाइएगा। तो सबसे पहले हम लोग कट ऑफ को डिस्कस करेंगे, वो भी आपका कट ऑफ जो रहेगा वो मेल का कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हम लोग मेल के कट ऑफ में सबसे पहले आपका यू आर यानी अनरिजर्व कैटेगरी के कट ऑफ को, को, को लेके चर्चा करते हैं। तो अनरिजर्व कैटेगरी के कट ऑफ की बात कर लें तो आपका जो है मेल में अनरिजर्व कैटेगरी का अगर 80 टू 83 मार्क्स आपके आ रहे हैं तो आपका जो है पीईटी के लिए क्वालिफाई आप हो जाएंगे, पीईटी में आपका सिलेक्शन हो जाएगा 80 टू 83 मार्क्स अगर आ रहे हैं तो। इसमें अगर एक या दो नंबर ऊपर या नीचे हो सकता है दोस्तों, उससे ज़्यादा आपका फर्क नहीं पड़ेगा। अगर you are category में आपको सब करके इतना मार्क्स आ जाते हैं तो आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा पीईटी के लिए। अब हम लोग ओबीसी कैंडिडेट की बात कर लें तो ओबीसी में यदि आपने seventy seven to eighty marks के बीच में यदि आपके आ रहे हैं seventy seven to eighty marks तो आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा पीईटी के लिए, पीईटी में आप क्वालिफाई हो जाएंगे। मेरिट लिस्ट में आपका जो थोड़ा और अधिक मार्क्स चाहिए तभी आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा, लेकिन आप जो है पीईटी के लिए ओबीसी में रहेंगे 77 टू 80 तो आपका जो है क्वालिफाई मान लिया जाएगा। एससी की बात कर लें तो एससी जो है आपका seventy two to seventy five marks के बीच यदि आप ला रहे हैं एससी और एसटी में दोनों, एससी और एसटी दोनों 72 टू 75 मार्क्स यदि आपका आ रहा है तो आपका जो है पीईटी में आप क्वालिफाई कर जाएंगे, पीईटी का प्रिपरेशन करिए दोस्तों। ये था आपका जो है दोस्तों मेल का कट ऑफ। और मेल में अब एक सर्विसमैन की बात कर लें तो एक सर्विसमैन जो है आपका सिक्स सेवेंटी के आसपास यदि मार्क्स कर रहे हैं, सेवेंटी seventy, sixty five, sixty five, seventy के बीच यदि उनका मार्क्स आ रहा है तो वो जो है आपका सिलेक्शन हो जाएगा, पीटी में वो क्वालिफाई हो जाएंगे एक सर्विसमैन की बात कर लें तो। अब हम लोग दोस्तों इसके बाद हम लोग फीमेल के कट ऑफ की डिस्कस करेंगे। तो फीमेल के कट ऑफ की बात करें दोस्तों तो फीमेल में दोस्तों सबसे पहले हम लोग अनरिजर्व कैटेगरी की बात कर लें तो अनरिजर्व में यदि आपने seventy two seventy three marks आ रहे हैं फीमेल कैटेगरी में तो आपका जो है सिलेक्शन पीईटी के लिए हो जाएगा। अनरिजर्व कैटेगरी में पीईटी के सिलेक्शन के लिए आपको जो है seventy two seventy three marks आने चाहिए। और ओबीसी में यदि आप फीमेल कैंडिडेट है और ओबीसी में आती हैं तो ओबीसी के लिए आपको जो है sixty seven to seventy marks यदि आपके आ रहे हैं तो आपका जो है सिलेक्शन ओबीसी में पीईटी में हो जाएगा। पीईटी के लिए आप क्वालिफाई हो जाएंगे यदि आप जो है sixty seven to seventy marks secure कर रही हैं। अब एससी की बात कर लें तो एससी में जो है आपका sixty three sixty four marks के आसपास यदि आपका आ रहा है तो आप जो है वो एस सी कैटेगरी में पीईटी के लिए क्वालिफाई कर जाइएगा Rpf si के एग्जाम के लिए। और एसटी में बात कर लें तो एसटी में जो यदि आप दोस्तों sixty two sixty two marks के बीच यदि आपका आ रहा है तो आप जो है सिलेक्ट हो जाइएगा पीईटी के लिए। पीईटी में आप क्वालिफाई कर जाइएगा आरपीएफ एग्जाम में, पीईटी के, के जो परीक्षा होगी उसमें आप जो है क्वालिफाई कर जाएगा, कर जाइएगा। तो दोस्तों ये आपका मेल और फीमेल दोनों का मैंने एक एक्सपेक्टेड cut off बताया, जिसमें जो है आपका जो है कितने मार्क्स आप सिक्योर कर रहे हैं तो आपका जो है पीईटी क्वालिफाई कर जाएगा। पीईटी में जो आपका है सिलेक्शन होगा, आप पीईटी परीक्षा देने के लिए एलिजिबल होंगे। वो, वो भी मैंने मेल और फीमेल दोनों का डिस्कस किया। तो दोस्तों ये मैंने जो कट ऑफ डिस्कस किया वो आपका लगभग सारे ग्रुप का मैंने कट ऑफ डिस्कस किया। मैंने यदि आप group A B C D किसी भी ग्रुप में बिलोंग कर रहे हैं तो उनका लगभग सब इसी के आसपास रहने जा रहा है, एक दो मार्क्स का ऊपर नीचे फ़र्क पड़ सकता है, ज़्यादा का आपका फ़र्क नहीं, नहीं आएगा दोस्तों। तो यदि आप किसी भी ग्रुप में हैं तो आपका जो है इतना के आसपास ही कट ऑफ रहेगा। और दोस्तों यदि आपको कोई डाउट लगता है कि नहीं इतना के आसपास कट ऑफ नहीं रहेगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि किस ग्रुप का जो है कितने के आसपास कट ऑफ रहने की संभावना है दोस्तों, तो उससे एक और अच्छा अनुमान का पता चलेगा। और दोस्तों इसका जल्द ही answer key दो चार दिन में रिलीज कर दिया जाएगा, क्योंकि आपका जो है ग्रुप ई का answer key आ गया और बाकियों का जो है एग्जाम खत्म होते ही सारे का answer key लगभग रिलीज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए तो दोस्तों answer key आने का वेट कीजिए, जैसे ही answer key आएगा तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि कितने मार्क्स जो है आपको ऑब्टेन किए हैं और कितने मार्क्स आपने गलत किए हैं। उससे आपको एक अनुमान लग जाएगा कि कितना कट ऑफ रहने की संभावना है। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों से आप बातचीत करने के बाद पता चल ही जाता है कि कितने मार्क्स जो है ऑब्टेन हो रहे हैं और कितने जो है गलत किए होंगे एवरेज स्टूडेंट ने, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। तो इसलिए दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने कितने अटेम्प्ट किए हैं और जो, जो है आपका गलत होने की कितने संभावना है और कितने मार्क्स ऑब्टेंट होने की संभावना है। दोस्तों जल्द ही इसका answer key जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि ग्रुप ई का जो है answer key जारी कर दिया गया और लगभग अब सारे जोन का जो है सारे ग्रुप का एग्जाम खत्म हो गया है। तो आपका दो से चार दिन वेट कीजिए, आपका जो है answer key रिलीज कर दिया जाएगा। तो उसके बाद जो है आपको एक्यूरेसी के साथ पता चल जाएगा कि कितने मार्क्स ऑब्टेंट ज़्यादा लोगों ने किया है और कितने कट ऑफ रहने की संभावना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।